हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका तो हॉरर जंक्शन में और आज का टॉपिक है प्रिताब कड़ का जंगल आज ये जानते हैं इसे करीब से इसका सामना मैंने और मेरे एक फ्रेंड ने किया था तो चलिए महसूस करिए डर खो ये बात तब की है जब मैं टेंथ स्टेंडर्ड में परता था हम सब स्कूल कैम्पिंग के लिए कहीं बाहर जाने वाले थे टीचर्स ने हमें हम सब को डिसाइड करने के लिए कहा था तो सोचने के बाद हम सब ने तापकड़ का जंगल में जाने का प्लैन बनाया मैं पर एक्साइटर था कि हम सब तो एक साथ जंगल में मज़ा करेंगे क्योंकि इस से पहले मैं किसी जंगल में नहीं गया था आखिर वो दिन आ गया और हम सब कूल बस में सवार होकर जंगल की तरफ जाने लगे ये दिन का समय था हम सब जाई रहे थे कि जानक बस चलते चलते रुख गई हमने सोचा कि शायद टायर पंचर हो गया है ट्राइबर मीच उत्रा है वो चिक करने लगा कि क्या कर पड़ है फिर उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था खराबी ढूंटे ढूंटे आदा कुटा निकल गया तब तक शाम के चार बत चुके थे फिर ड्रैवर ने बस स्टार्ट करने की कोशिश की तो बस स्टार्ट हो गई और हम जंगल पहुच गए देरे देरे दिन डल गया और रात होगी अब हम सब अपने अपने कैंप में सोने के लिए जा रहे थे हम सब कैंप में बैट कर इधर और की बाते कर रहे थे बातों बातों में प्रेट की बाते चिल गई हमने काफी तेर इस पर बात की हम छे लोग थे हम में से एक डरपोग था जो नया स्टूडेंट था क्लास में उसने कहा ये सब बाते यहां मत करो हमने कहा क्यों ना करें फिर उसने कहा कि इस जंगल में एक तूरिस्ट का भूथ घूम रहा है वो तूरिस्ट नहां पर घूमने आया था गुंते गुंते वो काफी अंदर चला गया और बटक गया उसके साथ उसकी वाइफ भी थी उसकी वाइफ ने तो किसी तरह रास्ता ढून लिया और जंगल के बाहर आ गई और अपने हस्बेंट को ढूनने लगी काफी ढूनने के बाद वो नहीं मिली तो उसने पुलिस की मदद ली पुलिस ने उटे ढून लिया था पर वो मर चुका था उसके शरीर पर जंगली जानवरों के काटने के निशान थे जिससे उसकी मौत हो गई थी और तो और उसके शरीर का अधामस कायब था और जो अधा बचा हुआ था वो खून से लटबत था शायद जंगली जानवरों ने ही उसे आधा खा लिया था कहा जाता है कि उस हासे के बाद जितने भी लोग इस जंगल में खूमने आते हैं वो उन्हें मार देता है हम सब हचने लगें पर उसने कहा कि ये सब सच है यकीन करो मेरा उसने कहा ये सब बाते मेरी दादी ने मुझे बताई थी उसे देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि वो जूट बोल रहा है मैंने उससे कहा कि अगर ये सब सच है तो हम सब अभी जाकर चिक करेंगे उससे छोड़ बाकी सारे दोस्त मेरे साथ आ गए करीब रात के साड़े क्यारा बज़ रहे थे हम सबने अपना अपना मोबाइल निकाला और जंगल के इंदर जाने लगे कुछ दूर अंदर जाते जाते जंगली जानवरों की भैयानक रोने की आवास है आने लगी उस पहानक आवास को सुनते ही मेरे तीन दोस्त वापस कैम के पास चले गए अब सिर्फ मैं और मेरा दोस्त रिशी भी बचे थे हम दोनों अभी भी आगे की ही तरफ जा रहे थे कि किसी की चलने की आवास आने लगी हमें लगा हमारे तीनों दोस्त फिर से हमारे साथ आ रहे थे इतना सोचते सोचते वो आवास चलने के वज़ाए दोनने में बदल गई तोनने की आवासे तो आ रही थी पर कोई दिखाई नहीं दे रहा था हम खबरा कर एक पड़े से पेड़ के पीछे चुपे और एक दूसरे से कहने लगे कि ये क्या कर दिया तब ही हमें कुछ दूर एक गणी जाड़ियों के पीछे कोई खाड़ा हुआ दिखा हमारे देखते ही वो कायब हो गया हमने सोचा कि वो जो भी था अब हुआ से जा चुका है पर ऐसा नहीं था हम दोनों जैसे ही पीछे मुड़े तो हम जम से गए हमने देखा कि वो साया जो सपे तुमे किता रहा था बिल्कुल हमारे सामने पांच कदम की दूरी पर खड़ा था हमारी सांसे हजीब और बहुत ही तेज हो गई और वो साया मेरे दोस्त की आखों में देख रहा था देखते ही देखते हैं मेरे दोस्त ने अपनी गर्दन नीचे की तरफ जो काली और मेरा गला दबाने लगा उसकी आखे बिल्कुल लाल हो गई थी उसने मेरी आखे में खूरना शुरू कर दिया था उसके हाथों में इतने दम था कि जैसे कोई अधेड़ उमर का आदमी मेरा गर्द बार रहा हो मैं बिल्कुल अधमरा हो चुका था तबि मैंने देखा कि मेरे दें तरफ से काफी सारे लोका रहे थे बस मैं इतने ही देख पाया और बेहोश हो गया सुभा जब मेरी आँख खुली तो मैं अपने मेडिकल डॉक्टर जो कि हमारे साथ ही आये थे उनके कैंप में लेटा हुआ था मैंने उनसे पूछा कि मैं यहां कैसे आ गया तो उन्होंने बताया कि तुम और रिशी मुझे जंगल के एक बड़े से पेड़ के पास बेहोश मिले तो मैंने उनसे पूछा कि रिशी कैसा है तो उन्होंने बताया कि वो सो रहा है फिर उन्होंने उससे पूछा कि तुम आधी रात को जंगल में क्या करने गए थे तो मैंने उन्हें कल रात की सारी बात बताई वो तुरंट मेरी बात समझ गए उन्होंने भी वही सब बाते बताई जो उस नए लड़के ने हमें बताई थी पर उन्होंने ये भी बताया कि वो साया लोगों को काबू करता और मर कर खा जाता उस रात मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था आज में और रिशी दोनों सेफ हैं उसके पाद हम किसी भी जंगल में कभी भी खूंने नहीं गए दोस्तों कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर एंटाईएगा प्लीज सब्सक्राइब करें और वीडियो के लिए